दोस्तों, आज हम लोग जो वीडियो लेके आए हैं वो एक और टेस्ट के बारे में, एक और इन्वेस्टिगेशन के बारे में है, जो कि है CT cisternography. तो जो हमारा ब्रेन का फ्लूइड होता है जिसको बोलते हैं csf, जो ब्लू कलर से इसमें दिखाया गया है, कई लोगों में ये जो कंडीशन होती है अपने आप ठीक भी जाती है, ब्रेन का प्रेशर बड़ा होता है या बहुत सारी और भी चीज़ें होती हैं। अगर सेफ्टी की बात की जाए तो टेस्ट टोटली सेफ है, ऐसा बहुत ज़्यादा इंटरनल कोई ऐसा सर्जरी या कोई ऑपरेशन इसमें नहीं किया जाता। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका डॉक्टर दोस्त डॉक्टर वैभव प्रताप सिंह। दोस्तों, आज हम लोग जो वीडियो लेके आए हैं वो एक और टेस्ट के बारे में, एक और इन्वेस्टिगेशन के बारे में है, जो कि है CT cisternography. दोस्तों, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो हो सकता है आपको csf राइनोरिया यानी कि नाक से कंटिन्यूस पानी आने की समस्या हो, जिसको बोलते हैं csf राइनोरिया, जिसमें कि ये टेस्ट कॉमनली एडवाइस किया जाता है। तो दोस्तों, इसके बारे में इंफॉर्मेशन, इस टेस्ट के बारे में, CT cisternography टेस्ट के बारे में इंफॉर्मेशन कम है, तो मैं आज काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर करने की कोशिश करूंगा इस टेस्ट के बारे में। दोस्तों, तो csf राइनोरिया वो समस्या है जिसमें नाक से लगातार पानी आता रहता है। जो पानी ब्रेन में होता है, csf सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड होता है, वो हमारे नाक से निकलता रहता है। दोस्तों, इसको ही csf राइनोरिया बोलते हैं। और इस टेस्ट में अगर मेरे से पूछा जाए कि सबसे एसेंशियल इस कंडीशन में, सॉरी, इस कंडीशन में csf राइनोरिया, इसमें नाक से csf आ रहा है वाली कंडीशन में अगर मुझसे पूछा जाए सबसे इंपॉर्टेंट टेस्ट क्या होता है, तो दोस्तों वो सीटी का, CT cisternography का टेस्ट होता है, जिसके बारे में आज हम लोग बात करने जा रहे हैं। दोस्तों, इस पहले समझ लें csf राइनोरिया में आ, क्या समस्या होती है। दोस्तों, जो हमारा ब्रेन का फ्लूइड होता है जिसको बोलते हैं csf, जो ब्लू कलर से इसमें दिखाया गया है, तो हमारे ब्रेन के चारों तरफ होता है। इसके बहुत सारे फंक्शंस होते हैं, ब्रेन को न्यूट्रिशन भी प्रोवाइड करता है, एज अ शॉक एब्जॉर्बर भी काम करता है, बहुत सारे फंक्शंस होते हैं। तो ये जो फ्लूइड होता है ये पूरा स्पाइनल कॉर्ड यानी कि हमारी पूरी जो स्पाइन होती है, स्पाइनल कॉर्ड जो होता है उसके अलोंग पूरा फैलता है और ये सर्कुलेट करता रहता है चारों तरफ ब्रेन के और स्पाइनल कॉर्ड के, स्पाइनल कैनाल जो रीढ़ के अंदर जो स्ट्रक्चर होता है एक, जिसके अंदर से स्पाइनल कॉर्ड जाती है, तो उसके चारों तरफ ये फैला होता है और न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। दोस्तों, कई बार ये जो ये जो डिफेक्ट, ये नाक है, ये लिप्स है, चिन है, तो कई बार ये जो बोन होती है ब्रेन के बेस की, तो ये ब्रेक हो जाती है, कई बार फ्रैक्चर हो जाता है, कई बार कोई ब्रेन की समस्या या बहुत सारी कंडीशंस होती है, यूजुअली फ्रैक्चर या कई बार कंजेनाइटल जन्मजात कुछ कंडीशन हो सकती है जिसकी वजह से इस बोन में थोड़ा सा डिफेक्ट आ जाता है और ये जो फ्लूइड है धीमे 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 नाक से आने लगता है। तो दोस्तों, ये बीमारी वैसे तो बहुत ज़्यादा इटसेल्फ कोई ज़्यादा समस्या नहीं है, आपको डिस्कम्फर्ट लगातार पानी आता रहेगा, करती रहेगी, पर इस स्थिति में आपको ब्रेन का सीवियर इन्फेक्शन, सीरियस इन्फेक्शन होने की संभावना रहती है। कई बार तो ब्रेन भी हल्का सा निकल के आने लगता है, तो ऐसी स्थिति में ऑपरेशन की ज़रूरत पड़ने लगती है। तो कई लोगों में ये जो कंडीशन होती है अपने आप ठीक भी जाती है, ब्रेन का प्रेशर बड़ा होता है या बहुत सारी और भी चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से ये कंडीशन स्पॉन्टेनियसली अपने आप जो या जो डिफेक्ट होता है वो ज़्यादा बड़ा नहीं होता, स्पॉन्टेनियसली बॉडी जो है उसको हील कर देती है। कई बार ये जो कंडीशन है लगातार सालों साल तक चली रहती है। तो ऐसी स्थिति में कि डिफेक्ट कहाँ पर है और उसको किस प्रकार अप्रोच किया जाए, कैसे ऑपरेशन किया जाए, का डिसीजन लेने के लिए ये जो टेस्ट होता है CT cisternography एडवाइस किया जाता है। तो आइए दोस्तों इसी के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो दोस्तों CT Scan का टेस्ट होता है। CT Scan आप लोग जान रहे होंगे, इस तरह इस तरह की एक मशीन होती है, Radiology डिपार्टमेंट में होता है, डायग्नोस्टिक सेंटर्स में होता है। इस मशीन में ये टेस्ट होता है। दोस्तों टेस्ट के पहले ये थोड़ा सा आ, मैं बोलूँगा स्पेशलाइज टेस्ट होता है, तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप पहले एक दिन पहले अपॉइंटमेंट ले लें, चीज़ों को समझ लें। इस टेस्ट के पहले जो क्रेटिनिन होता है, जो किडनी फंक्शन टेस्ट के एफ टी या आर एफ टी भी बोलते हैं, इसकी जो नॉर्मल रिपोर्ट चाहिए होगी, क्योंकि इसमें कॉन्ट्रास्ट का यूज़ होता है, कॉन्ट्रास्ट दिया जाता है और फास्टिंग का स्टेटस चाहिए होगा, यानी कि चार घंटे आप आ, कुछ ना, ना खाएं, पी सकते हैं, पानी, सिर्फ पानी पी सकते हैं, बाकी कुछ ना खाएं ना पिएं। तो फोर, मिनिमम फोर आवर्स की आपको फास्टिंग चाहिए। और इसमें आपका procedure में थोड़ा सा इन्वेजिव होता है, थोड़ा सा सुई का उपयोग किया जाएगा, जो मैं आगे बताऊंगा। तो मैं एडवाइस करूंगा कि आप कोई अपना अटेंडेंट, कोई रिलेटिव साथ में लेके जाएं। अगर सेफ्टी की बात की जाए तो टेस्ट टोटली सेफ है, ऐसा बहुत ज़्यादा इंटरनल कोई ऐसा सर्जरी या कोई ऑपरेशन इसमें नहीं किया जाता है। आप, मैं आगे बताऊंगा भी, आप समझ जाएंगे। तो दोस्तों प्रॉपर अपॉइंटमेंट ले लें एक दिन पहले, और जो केस आपका, जो डॉक्टर, जो भी फाइल बनी है, जो भी पुरानी जांचें हुई हैं, वो सब आप साथ लेके जाएंगे, साथ कैरी करेंगे। उसके उस वजह से टेस्ट के दौरान जो टेस्ट करने वाली टीम होती है, टेक्नीशियंस वगैरह की, उनको प्रॉपरली आइडिया लग जाएगा कि हमको यहाँ पर देखना है, ये चीज़ को हमको फोकस करना है। तो दोस्तों टेस्ट के दौरान सबसे पहला जो स्टेप होगा उसमें आपको इस प्रकार से जो रीढ़ होती है उसमें इस प्रकार से सुई इंसर्ट करके दवाई डाली जाएगी। इस प्रकार से बैठा के या लिटा के, ज़्यादातर कंडीशन ऐसे लिटा के आपको कॉन्ट्रास्ट से दवाई डाली जाएगी। आपकी स्पाइनल कॉर्ड के चारों तरफ दवाई डाली जाएगी और यही दवाई धीमे धीमे आपके ब्रेन के ऊपर अपने आप चली जाएगी। तो दवाई यहाँ से हल्का सा इंसर्ट कर जाएगी, बहुत कम डोज, दो तीन एम एल की दवाई दी जाती है इस टेस्ट में। तो इस प्रकार से आपको जो इस अब ऐसी पोजीशन बनानी पड़ेगी तो चेंज वगैरह करके आप, मैं एडवाइस भी करूँगा कि आप हल्के क्लोथ्स पहन के जाएंगे। तो दोस्तों जब दवाई प्रॉपरली इंस्टॉल कर दी गई है तो आपको इस प्रकार की पोजीशन बनाने को बोला जाएगा, ताकि जो दवाई हमने समवेयर ओवर यहाँ इंसर्ट करी है, दवाई प्रॉपरली हमको ब्रेन तक पहुंचानी है, तो वो ग्रेविटी के माध्यम से आपका हेड डाउन करने को बोला जाएगा। हेड थोड़ा सा और डाउन करेंगे तो ग्रेविटी के माध्यम से लेग्स थोड़े अप कर दिए जाएंगे, दवाई जो है आपके ब्रेन और नाक के पास वाले इलाके में ट्रांसफर हो जाएगी बाय ग्रेविटी मेथड। तो ये यूजुअली पाँच छः मिनट में ऐसा हो जाएगा। और जब दवाई प्रॉपरली इस प्रकार, ये वाइट कलर की दवाई है, ये ब्रेन में csf में पहुंच गई है, उसके बाद आपका टेस्ट कर लिया जाएगा। टेस्ट यूजुअली इसी अवस्था में प्रोन यानी कि पेट के बल लेट के किया जाएगा। और जैसे इस कंडीशन में यहाँ पे हल्का सा ये वाइट कलर की बोन इसमें डिफेक्ट दिख रहा है, और ये देखिए ये बोन है, ये डिफेक्ट दिख रहा है, वाइट कलर की दवाई है, पूरा क्लियर हो गया कि इतना बड़ा डिफेक्ट है, ये डिफेक्ट का साइज है, यहाँ इस वाली बोन में डिफेक्ट है। और ये श्योर यहाँ से कॉन्ट्रास्ट जो दवाई है वो देख सकते हैं हम, नाक के बाहर तक दिखेगी, नाक के बाहर तक दवाई आती हुई दिखेगी, तो प्रॉपर पूरा रास्ता हमको पता चल जाएगा और इसको किस प्रकार सर्जिकली अप्रोच करना है इसका भी हमको आइडिया लग जाएगा। तो इसलिए ये टेस्ट सर्जरी की प्लानिंग के लिए बहुत एसेंशियल है। या आपका csf राइनोरिया, जो csf जो पानी आने की समस्या है वो ठीक नहीं हो रही है, आप परेशान हो चुके हो, तीन चार पाँच छः हफ्ता महीने भर एक साल हो सकता है वेट कर चुके हो और कोई निजात नहीं मिल रहा हो, तो आपको ये टेस्ट या एज पर डॉक्टर एडवाइस समय से टेस्ट करा लेना चाहिए। तो दोस्तों टेस्ट के बाद जैसे मैंने बोला कि कोई इसमें कोई समस्या नहीं होती है, कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। कई बार थोड़ा बहुत सिम्टम्स आ सकते हैं, हल्की फुल्की एलर्जी हो सकती है, हल्का फुल्का हेडेक वगैरह हो सकता है, तो उसका आप ओवर द काउंटर या किसी डॉक्टर को दिखा के दवाइयाँ भी ले सकते हैं एज एंड when needed. ऐसा कुछ नहीं कि होना ही होना है, रेयरली कभी कभी कुछ पेशेंट्स में ऐसी समस्या आ जाती है। अगर दोस्तों आपको ये कंडीशन थोड़ा इन्वेजिव है, अगर आपको डर लगता है और आप अभी इनिशियली स्टेज ही है सिम्टम्स के, अभी आपको सिम्टम्स आए हुए जल्दी जल्दी ताज़ा ताज़ा ही आपको न्यूरो के डॉक्टर ने, किसी डॉक्टर ने बोला है कि ये जुकाम नहीं है, ये csf निकल के आ रहा है, मुझे लग रहा है, तो आप शुरुआती स्टेज है, हो सकता है अपने आप ठीक हो जाए, हो सकता है अपने आप ठीक ना भी हो, और आप ना चाह रहे हैं, चाह नहीं रहे हैं कि इतना एग्रेसिव, इतना एग्रेसिव तो नहीं, इतना इन्वेजिव, थोड़ा सा इन्वेजिव है, टेस्ट कराया जाए, तो आप एमआरआई सिस्टर्नोग्राफी भी करा सकते हैं। इसमें यूजुअली कोई दवाई का यूज नहीं होगा, एमआरआई सिस्टर्नोग्राफी। तो अगर दोस्तों प्राइस की भी बात करें तो CT cisternography का जो प्राइस होता है करीब थोड़ा सा एक्सपेंसिव रहेगा, एट थाउजेंड नाइन थाउजेंड से लेके ये फिफ्टीन सिक्सटीन थाउजेंड तक का टेस्ट हो सकता है। ये थोड़ा सा आपका उतना एक्सपेंसिव नहीं रहेगा, टेन थाउजेंड प्लस माइनस ऊपर नीचे रहेगा। इसका भी प्राइस जो है सेवन थाउजेंड एट थाउजेंड इतने के ऊपर नीचे थोड़ा सा रहेगा। इसमें मेन है कि एमआरआई की इमेजेस, इसमें उसमें सीटी कर रहे थे, इसमें एमआरआई करेंगे, तो एमआरआई में भी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। और जैसे इसमें यहाँ पे डिफेक्ट दिख रहा है, आइडिया लग जाता है। और जैसे इसमें थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा था तो इसमें प्रॉपरली बिना मेडिसिन किए इसमें पता चल जाता है। कई बार ब्रेन का हिस्सा भी थोड़ा बहुत निकलने लगता है, तो वो आइडिया एमआरआई पे ज़्यादा अच्छे से लगने लगता है।
और दोस्तों कुछ ये भी टेस्ट होता है बीटा टू ट्रांसफेरिन, ये जो फ्लूइड निकल रहा है नाक से उसको इकट्ठा करके सैंपल दे दिया जाता है। तो दोस्तों ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव टेस्ट होता है, तो ये भी लिखा जाता है। बट अगर मेरे को बोला जाए अगर एक टेस्ट कराना है जिससे आपको सारी पिक्चर क्लियर हो जाए कि ये हाँ csf ही निकल रहा है और हाँ ये यहाँ से निकल रहा है और हाँ इसको सर्जरी की जरूरत पड़ेगी, दोस्तों CT cisternography का ही टेस्ट होता है। ये थोड़ा एक्सपेंसिव टेस्ट है, ये वाला जो है बीटा टू ट्रांसफेरिन, ये सब जगह अवेलेबल भी नहीं होता है, तो इसको वैसे तो अवॉइड नहीं करना चाहिए, बट अगर नहीं अवेलेबिलिटी है तो आप अगर एक टेस्ट बोला जाए तो CT cisternography का टेस्ट आप करा सकते हैं। तो आई होप आप लोग हेल्दी रहें, स्वस्थ रहें। अगर इस बीमारी से कोई आपका रिलेटिव पीड़ित है तो उसको ये वीडियो ज़रूर शेयर करेंगे। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you friends, stay healthy, stay happy.